वैजयंती माला, जानिए वैजयंती माला धारण करने के लाभ और उपाय। वैजयंती माला का प्राचीन धर्म ग्रंथों में उल्लेख किया गया है। यह माला वैजयंती के बीजों से बनती है। इसका उपयोग पूजा पाठ के बाद इसको सिद्ध करके किया जाता है। वैजयंती माला के संबंध में प्राचीन ग्रंथों में बहुत अधिक महिमा का वर्णन किया गया है। वैजयंती के फूलों की माला भगवान सत्यनारायण, भगवान विष्णु जी और लक्ष्मी जी के गले में सुशोभित होती है और इसके उपरांत मान्यता है कि इस माला को माता पृथ्वी ने श्री कृष्ण को सृष्टि की रचना के लिए युद्ध के उपरांत श्रद्धा और प्रेम से उन्हें भेंट में दी थी और तभी से श्री कृष्ण को यह माला अत्यंत प्रिय है। वैजयंती की माला वैजयंती के बीजों से बनती है। इसे सभी प्रकार के बड़े अनुष्ठानों से लेकर सामान्य पूजा पाठ, यज्ञ, हवन, तंत्र व सात्विक साधनों में प्रयोग किया जाता है। एक मान्यता अनुसार भगवान राम ने माता वैष्णो देवी को अगले जन्म में उन्हें विवाह का वचन देते हुए अपने गले से उतारकर उपहार स्वरूप वैजयंती माला उन्हें भेंट की थी और तभी से उनसे आगामी जन्म में अपने नए अवतार के रूप में जन्म लेकर उनसे विवाह करने के वचन के रूप में अपने गले से उतारकर उपहार स्वरूप भेंट की थी। तभी से माँ वैष्णो को यह माला और पुष्प काफ़ी प्रिय है। नंबर एक, वैजयंती माला धारण करने के लाभ। ज्योतिष शास्त्र में वैजयंती माला के अनेक लाभ बताए गए हैं। आइए जानते हैं उन लाभों के बारे में। वैजयंती माला धारण करने से मन शांत होता है। मन में आ रहे नकारात्मक भाव समाप्त होते हैं। वैजयंती माला धारण करने से धन लाभ बना रहता है। वैजयंती माला धारण करने से विवाह शीघ्र होता है। वैजयंती माला धारण करने से क्रोध शांत होता है। नंबर दो, विष्णु मंत्र का जाप कर धारण करें माला। भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय से वैजयंती माला से अभिमंत्रित करके सोमवार अथवा मंगलवार को यह माला धारण करनी चाहिए। ऐसा करने से आर्थिक उन्नति प्राप्त होती है। नंबर तीन, आत्मविश्वास बढ़ाएगी ये माला। यदि जातक वैजयंती माला धारण करता है तो उसे नकारात्मक विचार दूर होते हैं और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है। व्यक्ति के अंदर किसी भी कार्य को करने का आत्मविश्वास आएगा और हर क्षेत्र में उन्हें सफलता मिलेगी। नंबर चार, एकाग्रता बढ़ाती है ये माला। वैजयंती माला धारण करने से या आप अपने पास रखने से दिमाग तेज होता है। इससे एकाग्रता बढ़ती है और सही दिशा में सोचने की शक्ति प्राप्त होती है।
नंबर पाँच, शीघ्र विवाह हेतु धारण करें। वैजयंती की माला जिन युवतियों का अथवा युवाओं का विवाह होने में विलंब हो रहा हो, उन्हें भी बृहस्पतिवार अथवा शुक्रवार को विशेष मंत्रों से अभिमंत्रित करके वैजयंती माला पहननी चाहिए। इससे शीघ्र विवाह की संभावनाएं बनेंगी। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लें, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हमेशा स्वस्थ और खुश रहें और हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।